हेलो दोस्तों, welcome back to the Gujarati chess zone. D four के सामने की जो लाइन हमारी चल रही है अभी, उसका ये तीसरा वीडियो है। तो थर्ड वीडियो में आप देखोगे टू नाइट वेरिएशन और दूसरा फुरमान वेरिएशन, दोनों वेरिएशन में एक ही वीडियो में आपको बता दूंगा। दोस्तों इससे पहले वाले दोनों वीडियो आप देख लीजिए। पहले से देखने में आपकी हर एक move by move opening ready होती है। बीच में से अगर कोई भी वीडियो आपने देख लिया, मान लो कि आज इस वीडियो को आपने ओपन करते ही देख लिया तो देखना जरूरी है, लेकिन ये देखने के बाद भी फिर से आप रिपीट करो इससे आगे वाले वीडियो, ताकि आपकी लाइन मिस नहीं होवे और पहले मूव से मूव बाय मूव आप सीख सको। डी फोर के सामने खेलने में पहले बहुत दिक्कत होती थी कि कौन सी लाइन खेले, सेमी स्लेव खेले, स्लेव खेले, लेकिन मैंने विशी आनंद की बहुत सारी गेम्स देखी जिसमें आनंद queen's gambit accepted करके खेल रहे थे और इसी के बाद मुझे ये लगा कि ये लाइन तैयार करने जैसी है, बहुत ही मज़ा आता है। वाइट पहले ही मुंह से सेंटर लेने का ट्राई करता है, लेकिन हम जब queen's gambit accepted कर लेते हैं उसके बाद हम ब्रेक कैसे लेते हैं, ये सब कुछ सीखना जरूरी है इस लाइन में। तो आज पहले देखेंगे टू नाइट वेरिएशन। चलिए शुरू करते हैं। डी फोर आपको खेलना है, D five, C four and D into C four. दोस्तों queen's gambit, सभी लोग queen's gambit खेले ये जरूरी नहीं है, लेकिन आपको बिल्कुल चिंता करने की जरूरत नहीं है। ये मेरी पूरी सीरीज में मैं आपको डी फोर के जितने भी ऑप्शन है वाइट के ओपनिंग के, वो सभी मैं सिखाऊंगा ब्लैक से। मान लो कि वाइट ने लंदन सिस्टम खेल लिया, D four D five instead of C four, अगर वाइट ने लंदन सिस्टम खेल लिया तब आपको कैसे रिप्लाई देना है, पोले सिस्टम खेल रहा है वाइट तब कैसे खेलना है, इसके बारे में हम बाद में डिस्कस करेंगे। तो अभी हम देखते हैं D four D five then C four. यहां आपको एक्सेप्ट करना है queen's gambit accepted. अब देखो टू नाइट्स डिफेंस, यानी सिंपल लॉजिक है, दोनों नाइट वाइट निकालता है, इसे कहते हैं टू नाइट। तो नाइट एफ थ्री आप खेलोगे knight F six then knight C three, ये हो गया स्टार्टिंग। यहां पे आपको रिप्लाई देना है ए सिक्स, वाइट खेलेगा E four, attack this C four pawn. चलिए यहां पे मैं आपको बताऊंगा, यहां आपको खेलना है बी फाइव। अब पॉन इस लाइन में जब टू नाइट अटैक होता है तो इसमें आप पॉन बचा सकते हो, ये ध्यान रखो।
બટેકા મૂકી આવો.
बी फाइव, अब मोस्टली यहाँ पे वाइट का बेस्ट रिप्लाई होता है ई फाइव।
और यहाँ ब्लैक की ओर से आपको खेलना है knight D five. Position completely equal दिख रही है, आप यहाँ पे देख सकते हो साइड में जीरो जीरो। ए फोर यहाँ पे वाइट ब्रेक लेता है। ए फोर के रिप्लाई में यहाँ आपको खेलना है बिशप टू बी सेवन। अब देखो कोई दिक्कत नहीं है, अगर ए बी फोर किया तो knight C three, then D takes C three, then pawn takes pawn, फिर भी आपका पॉन वहां पे रहेगा और आप पॉन प्लस के प्लस रहोगे। तो बी बी सेवन के बाद वाइट रिप्लाई देता है ई सिक्स। ये वाइट का बेस्ट चॉइस होता है इसमें, ताकि सभी साइड आपका ब्रेक कर दे। यहां मैं आपको सजेस्ट करूंगा पॉन टेक्स पॉन, मान लीजिए कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाला है। ये ई सिक्स देने का एडवांटेज वाइट कैसे लेगा, नाइट जी फाइव करके। तो यहां पे खेलना है knight takes C three, counter attack on queen. अगर नाइट ई सिक्स किया तो पहले आप उसके क्वीन मार रहे हो, कोई दिक्कत नहीं। तो इसके रिप्लाई में वाइट को खेलना पड़ेगा बी टेक सी थ्री और उसके बाद यहां आपको खेलना है क्वीन डी फाइव। अब आप देखो यहाँ पे नाइट को यहाँ रिजर्व रखते हो, क्वीन पूरे डायगोनल में कंट्रोल करती है। वाइट कभी भी बी थ्री नहीं कर सके, जी थ्री नहीं कर सकेगा। चेक से कुछ होने वाला नहीं है, कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। अगर क्वीन एच फाइव आता है तो जी सिक्स सिंपल इसमें खेल सकते हो। और आप देखो यहाँ पे पॉन प्लस हो, प्लस के प्लस रहते हो और वाइट जल्दी से कोई भी पॉन रिकवर नहीं कर पाएगा इसमें। और नेक्स्ट टू आप जल्दी से जल्दी डेवलप कर सकते हो नाइट डी सेवन, और जरूरत पड़ने पर एच सिक्स वगैरह खेल सकते हो जरूरत पड़ने पर। ओके, ये था हमारा टू नाइट वेरिएशन। अब हम देखेंगे नया वेरिएशन फुरमान वेरिएशन। ये क्या होता है फुरमान वेरिएशन? इससे पहले मैंने दिखाया था मेनहेम वेरिएशन। डी फोर में हम जब queen's gambit accept करते हैं तो कुछ नाम ओपनिंग के चेंज हो जाते हैं। D four, D five, C four, D into C four और knight F three, knight F six, थोड़ा थोड़ा टू नाइट डिफेंस जैसा। लेकिन यहाँ पे नाइट नहीं खेल रहा है वाइट और यहाँ पे खेल रहा है ई थ्री और यहाँ आपको रिप्लाई देना है ई सिक्स। ये हो गया फुरमान वेरिएशन।
मतलब सिंपल कि वाइट अपना स्ट्रक्चर थोड़ा सा कोले सिस्टम जैसा बना रहा है, ई थ्री और बिशप टेक्स पॉन और बिशप डी थ्री वगैरह। ई सिक्स के बाद बिशप सी फोर, ये नेचुरल मूव है, यहाँ पे आपको कोई भी सोचने की जरूरत नहीं है। यहाँ मैं आपको बताऊंगा सी फाइव, जल्दी ब्रेक करो सेंटर को, जितनी हो सके जल्दी ब्रेक करो। वाइट खेलेगा क्वीन ई टू। आइडिया है जो आपने सिसिलियन मोरा गैम्बिट देखी होगी, स्मिथ मोरा गैम्बिट, जिसमें क्वीन ई टू और रुक डी वन वगैरह प्लानिंग होता है, इसी प्रकार इसमें भी प्लानिंग वाइट कर सकता है। तो queen E two natural move है, यहाँ पे आपको खेलना है ए सिक्स और इसके बाद वाइट पॉन टेक्स पॉन करेगा, क्योंकि नेक्स्ट मूव हम बी फाइव करेंगे तो उस, उसको और भी दिक्कत होगी। अगर पॉन टेक्स पॉन नहीं किया तो B five then C four. तो पॉन टेक्स पॉन में आपको खेलना है बिशप टेक्स सी फोर। अब वाइट खेलेगा ई फोर, यहां आपको खेलना है B five, bishop B three. Okay, E four के बदले एक और भी मूव है जो मैं अभी बताता हूं आपको, ये पहले नोट डाउन कर दीजिए। बी बी थ्री के बाद यहाँ आपको खेलना है बिशप बी सेवन, इस पॉन पे प्रेशर, तो इसका रिप्लाई होगा knight B D two, knight से सपोर्ट यानी डेवलप के साथ में। ई फाइव मेरे हिसाब से अच्छी मूव नहीं है, अगर ई फाइव करते हैं तो यहाँ पे आप नाइट डी फाइव जा सकते हो, नाइट डी सेवन कर सकते हो और यहाँ होल पड़ जाएगा जो ब्लैक को काफी हद तक अच्छा रहेगा। तो नाइट डी टू डिफेंस, यहाँ पे आपको खेलना है नाइट सी सिक्स, अब ई फाइव और यहाँ पे आपको खेलना है नाइट जी फोर। अब देखो धीरे धीरे पॉन पे प्रेशर बढ़ता जा रहा है। एच सिक्स में कोई दिक्कत नहीं है, आपको नाइट एच सिक्स सिंपल ले लेना है। ओके, एट मूव में हमने जो दिखाया ई फोर के बदले, यहाँ पे वाइट ई फोर के बदले कैसलिंग करता है अगर, तो कोई दिक्कत नहीं हो रही है वाइट को, इक्वली गेम चलेगी, लेकिन कैसलिंग के रिप्लाई में आपको करना है कैसलिंग। उसके बाद वाइट खेलेगा ए थ्री, उसका भी आइडिया बी फाइव का है, तो यहां पहले आपको बी फाइव कर देना है। अब वाइट बिशप बी थ्री करेगा और उसके बाद आपको खेलना है बिशप बी सेवन। और सिक्स मूव में अल्टरनेट मूव है वाइट के पास, जो क्वीन ई टू के बदले ये पोजीशन के बाद जब आप सी फाइव करते हो तो यहाँ पे एक अल्टरनेटिव है वाइट के पास, knight C three, develop minor pieces first. यहां भी आपको रिप्लाई देना है ए सिक्स। अब D C five, D C five जरूरी है वरना B five then C four, तो डी सी फाइव और यहां पे आपको खेलना है queen takes D one, king D one.
क्वीन एक्सचेंज होने के बाद किंग आप हिला सकते हो बिना कैसलिंग के, खेल सकते हो। नाइट डी वन थोड़ा पैसिव मूव रहेगा। नाइट डी वन में उसका नाइट बैक जा रहा है, ये मूव वेस्ट हो रहा है, तो नेचुरल मूव है king D one. Okay, king D one के बाद आपको खेलना है bishop take C five, white खेलेगा bishop D three, knight B D seven, white reply देगा बी थ्री, यहाँ आपको खेलना है बी सिक्स और बिशप बी सेवन वगैरह। पोजीशन में इक्वल है, यहाँ पे आप देख सकते हो वाइट ब्लैक दोनों इक्वल है। दोस्तों मैं आपको अच्छी गेम खेलना सिखाता हूँ। कोई भी ओपनिंग में मैं आपको श्योरिटी नहीं देता हूँ कि इस ओपनिंग से आप विन होते हो, यहाँ से जीत रहे हो। जीतना आपके हाथ में है। मैं आपको पोजीशन बना के देता हूँ, अच्छी पोजीशन, ताकि आप अच्छे से खेल सको, ट्रैप में नहीं आ जाए। तो मैं पूरी ओपनिंग में सभी वेरिएशन आपको बताता हूँ, जो जो अच्छे अच्छे मूव्स है, बेस्ट चॉइस है, वो सारी बेस्ट चॉइस मैं आपको बताता हूँ। तो दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर देना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि ऐसे ही लगातार आपको सभी ओपनिंग की सीरीज मेरी चैनल में मिलती रहेगी, ओपनिंग सीरीज। तो जिसको भी ओपनिंग सीखने की ज़रूरत है वो खास मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके रखे और पुराने सभी वीडियो आप देख लीजिए, बहुत सारी ओपनिंग्स मैंने अपलोड कर दी है, बहुत सारी। तो चलिए जल्द ही मिलेंगे दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में क्लासिकल वेरिएशन, और क्लासिकल वेरिएशन में ज़्यादातर सेवन्थ मूव अल्टरनेटिव होते हैं। क्लासिकल वेरिएशन के मूव्स मैं आपको बता देता हूँ। क्लासिकल वेरिएशन के मूव्स जो है D four, D five, C four, D take C four, knight F three, knight F six, फिर ई थ्री, अभी जो हमने देखा वही लाइन है, यहाँ पे आप ई सिक्स मैंने बताया था आपको, फिर बिशप टेक सी फोर, यहाँ मैंने आपको बताया था सी फाइव। यहाँ से वाइट करता है castle, instead of queen E two और नाइट सी थ्री के बदले वाइट करता है कैसल और ब्लैक खेलता है ए सिक्स। तो दोस्तों ये पोजीशन याद रखो और तैयार कर दो, क्योंकि इसके बाद के सारे वेरिएशन अल्टरनेटिव सेवंथ मूव से होते हैं। तो सेवंथ में क्या क्या कर सकता है वो मैं बताऊं। वाइट सेवंथ मूव में नाइट डी टू कर सकता है, उसका रिप्लाई बताऊंगा। नाइट सी थ्री कर सकता है तो कैसे खेलना है वो बताऊंगा। वाइट सेवंथ मूव में ए थ्री करे तो हमें कैसे खेलना है, वाइट सेवंथ मूव में बी थ्री करके खेले तो हमें क्या करना है, सेवंथ मूव में वाइट ई फोर करे तो क्या करना है। बहुत सारे लोग सेंटर में जल्दी अटैक करने के लिए सेंटर पॉन दे देते हैं। फिर सेवंथ मूव में बिशप डी थ्री पॉसिबल है।
और D into C five possible. और इसके अलावा और भी है सेवन्थ ऑल्टरनेटिव, जो मैं आपको बाद में बताऊंगा। इसके बाद के बहुत सारे वीडियो बनाने पड़ेंगे क्योंकि हम डी फोर अगेंस्ट तैयारी कर रहे हैं, इसलिए मैं ऐसा चाहता हूं कि एक भी मूव आपको मिस नहीं हुए वाइट के। तो दोस्तों जल्दी मिलेंगे। जय हिंद, जय गुजरात।